नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का देख न्यूज में दिल्ली सरकार ने DMRC के और से संचाल लित की जारही 100 फीडर यी बसों को टेक ओवर करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। दिल्ली सरकार के अधिकारियों ने बताया है कि DMRC अभी करीब 100 फीडर बसे चला रही है जिन्हें टेक ओवर करने की प्रक्रिया अप्रेल तक पूरी हो जाएगी इसके बाद दिल्ली सरकार ही इन बसों का संचालन करेगी हाला कि सूतरों से पता चला है कि इन फीडर बसों को D सो बसें प्रयाप्त नहीं है उसे देखते हुए सरकार इन रूटों के लिए 380 नहीं बसें भी खरीद रही है इसके लिए टेंडर भी निकाले जा चुकी है सरकार की कोशिश है कि इस साल के आखिर तक ये सभी बसे सड़कों पर उतर जाएं दिल्ली सरकार ने पिछले साल लूटों पर चलने वाली सभी बसें चोटे साइस की इलेक्रिक फीडर बसें होंगी इस वीडियो में क्याल इतना ही देश वादुने की तमाम खबरों के लिए देखते हुए देख नियूस